जै जै श्री राधे शाम निताई गवर हरी वोल आज की हमारी इस वीडियो में हम श्री प्रियाजु के शष्टम विलास का चिंतन करेंगे हमने अपनी पूर्व की प्रथम विलास, द्वित्य विलास, तृत्य विलास, चतुर्थ विलास, पंचम विलास की वीडियो में प्रियाजु के पाचों विलास का दिव्य चिंतन किया है आज प्रियाजु का शष्टम विलास यानि छटा विलास है हम सुने हैं प्रथम दिवस जीव लौकिक वैदिक आवरन में हुवे और वाहिसो प्रभु के सनमुख होता है फिर द्वित्य विलास में जीव को सूरे को प्रकाश भगवत कृपा जल को पोशन यानी सस्वशंग और भूमी की हूफ यानी आत्मचिंतन की प्राप्ति होती है तीसरे दिन जीव भगवत रस्सो फूल जात है चौते दिवस जीव में भगवत प्रेम को कोटा फूटत है पंचम दिवस वा कोटा में दो हरी पत्ति प्रकटत है यानी की सोभाव हरी तो होत है और अब छटे दिन जो जो का रोपन हुआ था नवरात्र में अब छटे दिन क्या विशेश्ता है अब छटे दिन जीव लोक वेद के आवरन को उठाके भगवत प्राप्ति को तत्पर हो जाता है आईए हम प्रियाजु के छश्टम विलाश का चिंतन करें आज की मुख्य सकी है श्री भामा सकी आज लीला इस्थली है श्री गोवर्धन वन आज के वस्त्र गुलाबी रंग के हैं आज के आभूशन नवरतन है आज की सामगरी भोग सामगरी माल पुआ सिकोरी है तो आए हम दिव्य उस श्री विलाश का चिंतन करें छटो विलास कियोशा माजू गोधन बन को चली भामाजू पहरे रंग रंग सारी हातन पूजा थारी ताकी मुख्य सहचरी राई केलन को बहुत सुघराई आज पृजू को दिव्य छटो विलास है और आज कहाँ आज दिव्य श्री गोवरधन वन की और चली है श्री पृजू किन को लेकर दिव्य सक्खियों के यूथ को लेकर और आज की मुख्य सखी श्री भामाजू के नित्रत्व में दिव्य पहरे रंगरंग सारी अदबुद रूप की सारी पहनी है और हातन पूज अन्धारी ताकि मुख्य सहचरी राई खेलन को बहुत सुगराई अत्यंत हर्ष में भरी हुई या दिव्य विलास को खेल खेलने के ताई सब सखियां भामाजू को अग्र गणी करकर श्री प्रियाजू के सहित चल रही है चली बन बन बिहसी सुन्दरी हार कंकन जग मगे आय मंदिर पूज देवी भाग आय मंदिर पूज देवी भोग सिखरन सग मगे सब दिव्य रूप में सुन्दर श्रिंगार करकर आनंद में भरती हुई हार कंकन पहन कर जिनके कंकन से अदबुद उनकी शोभा ऐसे जगमगा रहे हैं मानों कि किसी गुहन गोर काले मेग में कोई भी जुरी चमक रही हो दिव्य रूप में आई है सब सकिया देवी के मंदिर में और आकर दिव्य रूप में देवी की अरचना करी है देवी को दिव्य रूप में भोग अरपन करे हैं और खूब आनंद मंगल गीत गाए है ता समे प्रभु आये पधारे कोटिक मन मत मोह ही निरख सक्यन कमल मुखमानो निधन धन जो सो ही उसी समे दिव्य रूप में दिव्य श्री मदन मोहन लाल जू वहां सक्यन के मद्धे में आये पधारे हैं और वा की शोभा को देखकर करोडो करोडो काम देव भी उनके उपर मोहित हो रहे हैं दिव्य रूप वा रूप को दर्शन करके वा मुख कमल को दर्शन करके सब सखियां आनंदित हो गई और सब सखियां स्थब्द हो गई वा रूप सोंधर्य लावन्य रूप को देख कर ऐसा प्रतीत हो रा है मानो किसी निर्धन को अपार धन जिसकी उसने कभी कलपना भी ना करी हो वो प्राप्त हो गया हो और वो जैसे उसे देख के बोरा जाता है ऐसे सब सखियां शाम सुन्दर की शोभा को देख कर चकित और आशर्य में वर गई खेल को आरंभ कीनू राधा माधव बिच किये वाकी पर चाई परी तब रसिक चरण अनचित दिये दिव्य रूप में अब तो रास विलास हास परी हास दिव्य रूप में प्रियाजू को विलास हो रहा है शाम सुन्दर के साथ दिव्य रूप में श्री प्रिया प्रितम विराजमान है दिव्य रास विलास हुरा है और उनकी मधुरम पर छाई जब पर रही है उसे देख देख कर रसिक जन उनके चरणों पर बार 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 बलिहारी जा रहे है इस दिव्य विलास की बार बार मनुहार नियुचावर कर रहे हैं ऐसो दिव्य श्री प्रिया प्रितम को छटो विलास है हम भी इस विलास का चिंतन करें और इस दिव्य जाकी को अपन हिर्दे कमल पर विराजमान करके नित्य नित्य श्री प्रिया प्रितम की इस लीला का चिंतन करते रहें जै जै श्री राधे शाम निताई गवर हरी वोल